जम्मो कश्मिर में आतंकवादियों के साथ गिरफतार किये गए डियस्पी देविंदर सिंग से जुड़े कई चौकाने वाले खुलासे हो रहे हैं। करोनों की लागत से कई मंजिला घर भी बना रहा था। पूच्ताश के दोरान खुलासा हुआ है कि आतंकियों के साथ गिरफतार डियस्पी देविंदर का श्री नगर के साथ साथ त्राल में भी घर है जिनकी कीमत करोनों रुपिय में बताई जा रही हैं। जबकि वो खुद श्री नगर में अपने रिष्टेदार के घर किराये पर रहता था। और ये उसके रिष्टदार का गर है। आप देखें ये गेट बंध है पूरी तरह से यहां कहीं छापा मारी हुई है पिछले कहीं दिनों से जब से देविंदर सिंग गिरफतार हुआ है यहां से ही बताया जा रहा है कि आम्स एन अमनेशन जो है रिकावर हुए थे जिसमे सुत्रों के मुताबिक देविंदर ने पूच ताच में कबूल किया है कि उसने 12 लाख में आतंकियों को दिली पहुचाने की डील की थी। दील के मुताबिक देविंदर ने पहले आतंकियों को जमो पहुचाया फिर यहां से आतंकियों को चंडिगण पहुचाना था जहां ये कहकर कि वो मेरे PSOs हैं, उनको अपने साथ गाड़ी में लिया और जमू की तरफ रवाना हुआ। सुत्रों के मुताबिक DSP देविंदर पिछले एक साल से इन आतंकियों के संपर्ख में था। देविंदर आतंकी नावेद बाबू को पिछले साल भी अपने साथ जमू लेकर गया था। सुत्रों के मुताबिक शुरुवाती जांच से पता चला है कि कम से कम पाँच बार DSP ने आतंकियों को बनिहाल सुरंग पार कराने और जम्मू में शेल्टर बदले पैसे वसू ले हैं। आतंकियों के दोस्त जम्मू कश्मेर पुलिस के DSP देविंदर सिंग पर अब सियासत भी शुरू हो गई है। लोग सभा में कॉंग्रेस दलके नेता अधीर रंजन चौधरी ने इस मामले को सामपरदाइक रंग दे दिया है। कॉंग्रेस सांसत अधीर रंजन चौधरी ने कहा कि अगर DSP का नाम देविंदर खान होता तो कुछ और प्रतिक्रिया आती। मैंने ये कहा था कि अगर देविंदर सिंग का नाम गलती से देविंदर खान होता तो सोचल मीडिया पर RSS की ट्रोल आर्मी भंगामा वर्पादी थी। मैंने ये कहा था कौणरेस प्रवक्तार अनदीप सिंग सुर्जेवाला ने भी देविंदर सिंग को लेका ट्वीट किया। मैं आरोप लगाया कि कौंग्रेस आतंकवाद पर पहले से ही धर्म की राजनीती करती आई है। अधिरंजन चौधरी ने मिनिटों के अंदर धर्म ढूंड लिया। आतंकवाद के उपर धर्म की राजनीती करना ये सदैव से कौंग्रेस का तरीका रहा है। इस सब के बीच जमो कश्मीर शासन ने साफ कर दिया कि ऐसी घटना पर सियासत महीं होना चाहिए। और एक गंदी मचली इकारण पूरे तलाब को गंदा कहना ठीक नहीं है। आपको बता दें कि श्री नगर एरपोर्ट पर तैनाध देश्पी देविंदर सिंग को हिच्बल मुजाहिदिन के आतंकवादियों के साथ एक कार में पकड़ा गया। अब उससे पूछताशन पता चला है कि वो लंबे समय से आतंकवादियों के संपर्क में था। देविंदर सिंग को पिछले साल राश्टरपती पुरसकार से भी सम्मानित किया गया था। ब्यारो रिपोर्ट जी मीडिया।